हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका Astro Guide Subhash Sharma। आज हम Kp aspects के बारे में बात करेंगे अपनी इस पोस्ट में। देखिए, aspects का जो है KP astrology में बहुत ही मेजर रोल है। KP astrology में जो aspects को लिया गया है वो Western aspects के कुछ सिद्धांतों को लिया गया है, क्योंकि जो हम एस्पेक्ट देखते हैं वो एस्पेक्ट डिग्री वाइज देखे जाते हैं, ना कि हम हाउसेस के अकॉर्डिंग जो है KP astrology में एस्पेक्ट देखते हैं। हम ये नहीं देखते कि शनि के थ्री सेवन टेन एस्पेक्ट हैं, जुपिटर के फाइव सेवन नाइन एस्पेक्ट हैं और इसके बीच में कोई प्लेनेट आ रहा है उसको एस्पेक्ट कर रहा है तो वो उसके अकॉर्डिंग रिजल्ट देगा। पर यहाँ पर KP astrology में जो मेन जो importance दी गई है वो डिग्रीज ऑफ the planets को दी गई है, क्योंकि देखिए 360 डिग्री का जो ज़ोडिएक है, अगर उस ज़ोडिएक के बीच में कहीं पर भी कोई प्लेनेट किसी भी प्लेनेट की ऑर्ब्स यानी कि उसके ऑरा में आ रहा है, उसकी डिग्रीज में आ रहा है, तो वो दो planets का आपस में कनेक्शन बनता है। अब ये देखना पड़ता है कि वो कनेक्शन हमारे जो दो planets के बीच में है वो अच्छा है या बुरा है। तो इसके लिए मैं आपको कुछ थोड़े से बेसिक यहाँ पे जो है पहले शुरू करने से पहले ये बता दूँ कि बेसिक इसमें क्या है। देखिए, जो aspects हैं दो planets के बीच का एक एंगल है, यानी कि एक दूसरे की आपस में दूरी है। वो दूरी अच्छी भी हो सकती है, वो दूरी ख़राब भी हो सकती है, पर यह देखना पड़ेगा कि वो planets की डिग्रीज़ क्या हैं। तो मेजरली जो एस्पेक्ट हैं अगर Western astrology में हम देखें तो 18 aspects टोटल जो हैं माने गए हैं। और पर KP astrology में जो मेन importance दी जाती है वो यहाँ पर देखिए कौन-कौन से aspects को मेन importance दी जाती है, जिसमें कि जो है conjunction है। Conjunction जिसे हम जीरो टू टेन डिग्रीज के बीच में अगर कोई भी दो planets होंगे और चाहे वो किसी भी हाउस में हो, ठीक है ना, हम इन दो planets की अगर इन दोनों के बीच की आपस की डिफरेंस है यानी कि जीरो डिग्री से टेन डिग्रीज के बीच में, तो वो conjunction कहलाई जाएगी, ठीक है। sextile जो है वो सिक्सटी डिग्री है, square और Trine एंड opposition. तो इस तरीके से देखिए ये सारे के सारे जो हैं aspects जो हैं KP astrology में लिए जाते हैं। अब हम देखते हैं कि और कौन-कौन से एस्पेक्ट हैं, हम सारे के सारे इस पोस्ट में कवर करेंगे जो Western astrology के हैं और जो KP astrology के हैं। आपको वेस्टर्न के भी जानकारी मिल जाएगी साथ ही साथ। तो चलिए समझते हैं। पहला जो है conjunction. देखिए जनरली मैंने आपको टेन डिग्रीज तक बताया, पर एक जो एग्जैक्ट conjunction होती है किसी प्लेनेट के बीच की तो वो ज़ीरो टू फोर डिग्रीज होती है, पर डिपेंड कर सकता है कुछ planets को यहाँ पे सन और मून को कुछ स्पेशल प्रेफरेंस दी गई है जिसमें हम टोटल एक तरीके से टेन डिग्रीज मान के चलेंगे। पर जो एक स्ट्रॉन्ग conjunction होगी वो विद इन फोर डिग्रीज ही होगी, यानी कि सन अगर वन डिग्रीज का है और मून जो है फाइव डिग्रीज का है, तो यानी कि देखिए फोर डिग्रीज का डिफरेंस आ रहा है, तो यानी कि सन एंड मून की conjunction होगी। अब conjunction से क्या होगा, अगर मान लीजिए सन और मून की कहीं से conjunction हो जाती है या सन के साथ किसी और प्लेनेट की conjunction हो जाती है, तो वो क्या करेगा, सन के साथ आप जानते ही हैं किसी भी प्लेनेट का बहुत ही क्लोज conjunction होने की वजह से वो प्लेनेट कम्बस्ट हो जाता है। अब इसी तरीके से समझ लीजिए, मान लीजिए जुपिटर एंड मार्स हैं, दो प्लेनेट आपस में conjunction कर रहे हैं, तो ये रिज़ल्ट अच्छे होंगे। अब शनि और मंगल का conjunction है, तो यानी कि दोनों आपस में enemy प्लेनेट हैं और ये conjunction अगर और भी आगे नेगेटिव रिजल्ट्स को इंडिकेट कर रही है तो वो नेगेटिव रिजल्ट देंगे। ठीक है, अब opposition में क्या होता है, ये भी प्लस माइनस एट डिग्रीज़ का है, वन एटी डिग्रीज़ का टोटल डिफरेंस आपस में एक दूसरे का प्लेनेट का होना चाहिए। ठीक है, मान लीजिए 180 डिग्रीज़ पे जो है सन है और 360 डिग्रीज़ के आसपास जो है वो जुपिटर है, तो दोनों का डिफरेंस 180 डिग्रीज़ के आसपास आएगा और ये डिफरेंस जो है, ठीक है, opposition की कहलाती है, ये नेगेटिव एक तरीके से होगी, यानी कि दो planets आपस में दुश्मनी के भाव से एक दूसरे को देख रहे हैं। ठीक है, अब Trine जो है, Trine को आप समझते ही हैं, Trine एक जो हमारी कुंडली का मेन जो तीन स्तंभ हैं, वो स्तंभ को हम बहुत अच्छा मानते हैं। तो ये एक्सट्रीमली बेनिफिशियल होती है अगर दो planets के बीच में 120 डिग्रीज या प्लस माइनस एट डिग्रीज का डिफरेंस आता है। और जो square होता है, square जो है 90 डिग्रीज का है, ठीक है, वो इवल aspect है। sextile जो है वो प्लस माइनस सिक्स है, ये थोड़ा बहुत ही अच्छा या बुरा हम मान सकते हैं। ठीक है, जो क्विनक्रक्स है वो 150 डिग्रीज है, प्लस माइनस थ्री है, ये भी अच्छा है। सेमी sextile जिसे हम कहते हैं 30 डिग्रीज का, यानी कि आपस में दो डिग्री, दो planets में जो डिफरेंस होगा वो अच्छा कहलाया जाएगा, यानी कि प्लस माइनस टू डिग्रीज हम ले सकते हैं, यानी कि 28 टू थर्टी डिग्रीज का। ठीक है, सेमी square ये थोड़ा सा नेगेटिव है, डिग्रीज ये है 45 degrees plus minus two degrees हम कंसीडर कर सकते हैं। ठीक है, सेस्क्वी square, ठीक है, अब इसमें जो है वन थर्टी फाइव डिग्रीज है और प्लस माइनस टू डिग्रीज है, यानी कि one thirty, one thirty three से लेके 137 डिग्रीज, ठीक है। अगर हम टू प्लस करेंगे तो 137 हो जाएगा, माइनस टू करेंगे तो 130 डिग्रीज, यानी कि दो planets के बीच का अगर 133 से लेके 137 डिग्रीज के गुड जो डिफरेंस होगा डिग्रीज वाइज तो मॉडरेटली गुड कहलाया जाएगा। क्विंटाइल है, ये भी अच्छा है, डिग्रीज आप समझ लीजिए सेवेंटी टू टू डिग्रीज हैं, यानी कि प्लस माइनस टू डिग्रीज हैं, यानी कि सेवेंटी फोर टू सेवेंटी डिग्रीज। और बाय क्विंटाइल जो है 144 डिग्रीज का है, ये भी अच्छा माना गया। पर ये जो aspects हैं, ये जो जितने मैंने आपको ये बताए और मैंने आपको साथ ही साथ ये बताया कि यहाँ पर जो है KP astrology में जो मेजर aspects का हमें यूज़ होगा वो होगा conjunction, sextile, square और Trine एंड opposition, यही ज़्यादातर यूज़ होंगे। बाकी के जो हैं Western astrology में इनका ज़्यादा यूज़ है। चलिए इस बहाने आपको Kp के भी पता लग गए और साथ में वेस्टर्न के भी पता लग गए। अब हमें कैसे फाइंड आउट करना है, मान लीजिए दो planets हैं, ठीक है, सन की महादशा चल रही है और मून की अंतर्दशा चल रही है। अब आपने ये देखना है कि ये महादशा मेरे लिए कैसी जाने वाली है। तो उसका सिंपल सा बेसिक सा तरीका है, जैसे मैंने आपको बताया कि हमें डिग्रीज़ को नोट डाउन करना है, हमें सयान डिग्रीज़ नोट करनी है जो कि 360 डिग्रीज़ तक होती हैं। सन की डिग्रीज़ यहाँ पे है 330 डिग्रीज़ और मून की जो अंतर्दशा लॉर्ड है उसकी डिग्रीज़ हैं 240 डिग्रीज़, ठीक है। अब हम दोनों में से इनको सब्सट्रैक्ट करेंगे तो ये 90 डिग्रीज़ आया, ठीक है। अब हमने देखा कि 90 डिग्रीज़ का यहाँ पे समझिए, ठीक है, 90 डिग्रीज़ में जो है, मैं आपको नीचे ही ले चलता हूँ इसको सारे को कॉपी करके, ताकि आपको रिज़ल्ट निकालने में आसानी रहे और समझ भी जाएं आप। ये देखिए, अब हमने देखा कि conjunction जो है 10 डिग्री तक है, sextile जो है 60 डिग्री तक है, ठीक है, square जो है 90 डिग्रीज तक है, Trine जो है 120 डिग्रीज तक है। तो ये जो डिग्री आ रही है ये square की डिग्रीज आ रही हैं जो कि 90 डिग्रीज हैं। तो हमने जैसा कि देखा जो 90 डिग्रीज का डिफरेंस है आपस में दो planets का, वो एक नेगेटिव डिफरेंस कहलाता है। तो ये सन और मून का जो फेस है इसके लिए नेगेटिव फेस होगा, ठीक है। अब हम इसी तरीके से सेकंड एग्जांपल समझ लेते हैं। सेकंड एग्जांपल क्या है, सन की डिग्रीज हैं 172 डिग्रीज और जुपिटर की डिग्रीज हैं 60 डिग्रीज। ये डिग्रीज हमें अपने बर्थ चार्ट की डिग्रीज लेनी है।
जो हमारे बर्थ चार्ट की एक्चुअल डिग्रीज हैं, ठीक है, सयान डिग्रीज। हमें ट्रांजिट वगैरह या कोई और डिग्रीज नहीं लेनी है, हमें सिर्फ प्लेनेट जो हमारे planetary positions of the birth chart में है हमें वो लेनी है, ठीक है। सन की 172 डिग्रीज, जुपिटर 60 डिग्रीज, ये 112 आया माइनस करने के बाद। अब प्लस माइनस एस का एट का हम अगर लेते हैं तो ये 120 डिग्रीज हो सकता है, प्लस करेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो 120 डिग्रीज़ का हमने जैसा कि देखा कि 120 डिग्रीज़ जो है Trine डिग्रीज़ हैं, यानी कि त्रिकोण डिग्रीज़, यानी कि 159 का जो हमारा त्रिकोण होता है वो डिग्रीज़ हैं। तो यहाँ पर जो है 120 डिग्रीज़ का जो इसका एस्पेक्ट है ये बहुत अच्छा है। तो सन एंड जुपिटर का जो दशा पीरियड है वो इसके लिए काफ़ी फ्रूटफुल जाएगा और उसको अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो आपने इस पोस्ट में आज काफ़ी अच्छी जानकारी ली है Kp aspects के बारे में, Western aspects के बारे में, रिजल्ट कैसे निकाल रहे हैं। तो I hope आपको ये मेरी पोस्ट पसंद आई होगी। आप कमेंट करिए ताकि मैं और कुछ एडिशनल आपके लिए लेकर आता रहूं। तब तक के लिए धन्यवाद।